Hello student, welcome to NP Educator. I am Mrs. Pooja Dhurve and today we will see the question answer of TheNeverNeverNest. आज हम question answer देखेंगे TheNeverNeverNest का। हमने प्रीवियस वीडियो में TheNeverNeverNest के रीड कर लिया था। हमने देखे थे कि वो एक कॉमेडी ड्रामा लेसन है जिसमें फोर कैरेक्टर्स है, जैक, जिल, आंट जैन और नर्स का। और हमने उसको बहुत अच्छे से पढ़ा है और समझा है कि वो सिर्फ एक इंस्टॉलमेंट के घर में रहते थे और उनके घर का सारा सामान इंस्टॉलमेंट का ही था। ओके, सो आज हम इसके question answers को देख लेते हैं। सो, इसमें सबसे पहले जो question answer दिया है उसमें choose the correct answer from the options given below each of the following question. आप लोगों को ऑप्शन में क्वेश्चंस दिया हुआ है, आपको ए बी सी ऑप्शन दिया हुआ है, आपको चूज़ करना है कि which is the correct answer. तो first question is why didn't Jack and Jill pay rent for their house? They didn't pay the rent because वो जो घर, जिस घर में वो रहते थे उस घर में वो रेंट को पे क्यों नहीं करते थे, घर का किराया क्यों नहीं देते थे, क्यों नहीं देते थे बताओ? क्योंकि वो घर वो इंस्टॉलमेंट में लिए थे, है ना। तो इसका आंसर क्या होगा? They had bought the house on instalment. तो ये इसका करेक्ट आंसर है, they had bought the house on installment. Okay, next second इसका जो ऑप्शन क्वेश्चन है, how much did Aunt Jane give Jack and Jill as their wedding present? उनके शादी के तोहफे के रूप में उन, उसने, उन्होंने कितना उनको रुपए दिए थे? तो कितना रुपए दिए थे? 200 पाउंड। याद आया? क्या आएगा यहाँ पर? 200 pound. Third question is how much did Jack and Jill pay to get a car? वो कार को लेने के लिए उन्होंने कितना इंस्टॉलमेंट दिया था? तो कितना इंस्टॉलमेंट दिया था उन्होंने? 5 pound. How much? 5 pound. Option है 5 पाउंड, 10 पाउंड, 500 पाउंड। तो कितना दिए थे वो? 5 पाउंड्स। याद रखेंगे आप, कार के लिए वो 500 पाउंड्स पे किए थे। Fourth question is why did Aunt Jane refuse to lie down on the bed? She didn't lie down on the bed because वो जब उसको आराम करने के लिए बोले और बेड, बेड में लेटने के लिए जब जैक ने कहा तो वो वहाँ क्यों नहीं लेटे, क्यों बताओ? क्योंकि जो वो जो बेड था वो भी उनका नहीं था, वो भी इंस्टॉलमेंट में था। इस वजह से जो आंट जैन है वो उस बेड में नहीं ले डाउन किए। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? B, the, the bed did not belong to Jack and Jill. वो बेड भी जैक और जिल का नहीं था, वो भी इंस्टॉलमेंट में था। क्लियर?
Now fifth question is why did Aunt Jane gift a cheque of ten pounds to Jack and Jill? Because चाची जैन ने जैक एंड जिल को टेन पाउंड का चेक क्यों दिया था बताओ? क्योंकि जब चाची जैन को पता चला कि इनके घर का हर एक सामान इंस्टॉलमेंट में है, तो उनको लगा कि अगर वो टेन पाउंड दे दे तो वो एटलीस्ट किसी एक चीज़ का बिल पूरा दे सकते हैं, उनका खुद का हो जाएगा, इस वजह से। तो इसका आंसर क्या आएगा? C. Okay, Aunt Jane thought that Jack and Jill could make full payments for at least one of their bill. वो चाहते थे कि जितने सारे उसके घर के जितने सामान हैं कम से कम किसी एक सामान का वो पूरा का पूरा बिल पे कर सके। ओके, तो इसका थर्ड आंसर आएगा, याद रखिएगा बिल्कुल। Now sixth question is what did Jack intend to do with the ten pound cheque? तो जैसे ही आंट जैन ने उनको टेन पाउंड का चेक दिया तो जैक का क्या इंटेंट था, वो क्या करना चाहते थे? तो वो क्या करना चाहते थे? वो चाहते थे कि कार का इंस्टॉलमेंट वो पे कर सके। तो इसका आंसर आएगा C, he wanted to pay off the installments for the car. Okay, Now seventh question is how many persons were present in the house when Aunt Jane visited Jack and Jill? जब जैक एंड जिल के घर वो गए थे तो उस घर में कौन-कौन प्रेजेंट थे, कितने लोग प्रेजेंट थे? फोर, फाइव और सिक्स। तो कितने लोग प्रेजेंट थे वहाँ पर? फोर। वो कौन-कौन थे? Aunt Jane, Jack, Jill and nurse. Okay, तो ये चार लोग थे तो उस समय वहाँ पर प्रेजेंट थे। तो ये ऑप्शंस क्वेश्चन थे, इस टाइप के क्वेश्चन मोस्टली एग्जाम में पूछा जाता है वन मार्क्स में, तो आप इसको अच्छे से लर्न कर लेंगे। नाउ अब हम इसके ब्रीफ जो थ्री मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं अब उसको हम देख लेते हैं। ओके, तो जो सेकंड क्वेश्चन है वो है describe Jack and Jill's house and the things that impressed Aunt Jane. तो आप डिस्क्राइब कीजिए, मतलब वर्णन कीजिए कि जब Aunt Jane Jack and Jill के घर में गई थी तो वो कैसे अपनी चीज़ों से उनको इम्प्रेस कर रहे थे। तो इसका आंसर आप जानते हैं, वो अपने घर के फर्नीचर वगैरह दिखा रहे थे। तो you can write the answer, Jack and Jill's house is wonderful little cosy house and the things has essential furniture, radio set, car and piano impressed her. तो वो अपने फर्नीचर से, रेडियो सेट से और कार, पियानो से उनको वो इम्प्रेस कर रहे थे। ओके, तो ये इसका सेकंड आंसर है। Now third question is why was Aunt Jane worried about her gift cheque. जब वो जैक एंड जिल को जो गिफ्ट चेक किए थे उसके लिए वो क्यों चिंतित थी? तो क्यों चिंतित थी? क्योंकि उसको ऐसा लगा कि कहीं वो टू थाउजेंड का पाउंड तो नहीं दे दिए टू हंड्रेड की जगह। तो आप इसको ऐसा लिख सकते हैं, Aunt Jane was worried about her gift cheque because By mistake she wrote two two thousand pounds instead of two hundred pounds. उनको लगा कि वो कहीं गलती से 200 पाउंड के जगह 2000 पाउंड तो नहीं लिख दिए। Okay, so you can write this answer in this way. और this is very important, mostly ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में आता है, तो आप इसको अच्छे से याद करेंगे। Clear? Now fourth question is, why did Jack say that it was better to be Mister Owner than to be Mister Tenant? Jack ने आंट जैन से इसलिए क्यों कहा था कि मालिक बनना ज़्यादा अच्छा है किराएदार से? तो वो क्यों कहा था? इसलिए कहा था क्योंकि आप इसको लिख सकते हैं like that, Jack said that because he realised that it was uneconomic on paying rent year after year. क्योंकि जैक ने महसूस किया था कि साल प्रति साल किराया देना ज़्यादा अलाभकार है, मतलब हमको उससे कोई फ़ायदा नहीं होता, मतलब उससे नुकसान ही होता है। इस वजह से वो कह रहे थे कि ज़्यादा अच्छा है किराएदार बनने से ज़्यादा अच्छा है कि मालिक बन जाए। Now fifth question is, why did Aunt Jane say that she would take a bus rather than go by Jack's car? Aunty Jane ने क्यों कहा कि वो बस से जाएगी ना कि जैक के कार से? आंटी जैन ने इसलिए, चाची जैन ने इसलिए कहा क्योंकि Aunt Jane said that she would take a bus rather than go to by Jack's car because the car did not belong to him. क्योंकि वो जो कार था वो भी उनका नहीं था, वो भी इंस्टॉलमेंट में था। इसी वजह से आंट जैन ने मना किया कि वो बस से जाएँगे ना कि उनके कार से। So in this way you can write this answer. Now sixth question is, what did Jill do with the ten pound cheque presented by Aunt Jane? Aunt Jane ने जब टेन पाउंड का चेक उनको दिया तो वो जिल ने क्या की उस चेक का? तो क्या की, वो जैसे ही उनको चेक दिया गया वो तुरंत उसको मिस्टर मार्टिन डॉक्टर के घर पहुंचा दी, है ना। तो आप लिख सकते हैं answer, with the ten pound cheque presented by Aunt Jane, Jill sent it to Doctor Martin, M A R T I N, Martin as first instalment for baby. वो बेबी, बेबी इवन आप जानते हो जो इस पोयम में सबसे कॉमेडी था वो ये था कि उस, उनका जो बच्चा भी था वो भी वो इंस्टॉलमेंट में लिए थे, है ना। तो उस फर्स्ट पेमेंट एटलीस्ट वो दे सके मिस्टर मार्टिन को, इस वजह से वो टेन पाउंड का चेक वो उनके पास सेंड कर दिए। तो ये सिक्स आंसर था आपका।
Now seven question is many peoples are in the habit of buying things on installment. Do you support this trend? आप लोग जानते हो कि कई लोग हैं जो इस ट्रेंड में, मतलब इस इंस्टॉलमेंट वाले हैबिट को अभी भी ऐसा करते हैं, तो आप सपोर्ट करते हो उस चीज़ का? तो यस, मैं तो इसका आंसर हाँ लिखूंगी, क्योंकि हम सभी कई लोग नॉर्मल पर्सन होते हो और कई लोगों के पास इतना इनकम नहीं रहता कि वो सभी चीज़ को ख़रीद सके पूरे पैसा देकर। तो ज़्यादा अच्छा है कि लोन इंस्टॉलमेंट में हम अदा करके सारी खुशियाँ ले सकते हैं। तो मैं तो बिल्कुल सपोर्ट करूँगी। तो that's why I am writing and you also write yes I support this trend because a person whose income is low is not able to become without loan with interest. ठीक है, विथ इंस्टॉलमेंट। तो you can write seventh question like this. Now eight question is describe a situation which you find most humorous in the play. आपको एक ऐसे सिचुएशन के बारे में बताना है जो ज़्यादा एकदम आपको सुनकर या देखकर काफ़ी हंसी आई। तो ऑफ कोर्स सबको हंसी तब आई जब हमको पता चला लास्ट में कि जो वो बच्चा है वो भी उनका नहीं है, वो भी इंस्टॉलमेंट में है, है ना, याद आया? तो यस, आप लोग लिखोगे Jill says just one more installment and baby is really ours is the most humorous situation in the play. जब उसने जैक से कहा कि बस एक और इंस्टॉलमेंट फिर बेबी भी हमारी हो जाएगी, तो ये सुनकर हम सभी को काफ़ी हंसी आई कि उनका बच्चा भी इंस्टॉलमेंट में है। ये तो हद हो गई भैया, है ना। और एक लास्ट इसमें क्वेश्चन है कि अगर TheNeverNeverNest के जगह आपको कोई दूसरा टाइटल देना हो तो आप क्या दे सकते हैं? तो आप वहाँ पर दे सकते हैं happy life with loan instalment, मतलब खुशियाँ भरी ज़िंदगी कर्जों के साथ, है ना, किस्तों के कर्जों के साथ। मतलब हम कर्ज में भी हैं और किस्तों में भी दे रहे हैं और खुशहाल ज़िंदगी भी बिता रहे हैं। तो you can write another title for TheNeverNeverNest, happy life with loan installment. Okay, so this is the 9 question answer of this TheNeverNeverNest. I hope आपको सभी question answer समझ आ गया होगा। So you can write in your copy और इसको अच्छे से याद कीजिए। मैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बताई हूँ जो मोस्टली एग्जाम में पूछा जाता है। Okay, so I hope you like this video and also subscribe my channel and share this video with your friends. हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर लेसन में अनदर टॉपिक के साथ। तब तक के आपको बहुत बहुत धन्यवाद।